दोस्तों, अगर आपके बर्ड्स जो है इकट्ठा हो रहे हैं तो उनके लिए एक विशेष तरीके की आवाज़ होती है, जो कि इस्लाम भाई बताएंगे आपको।
जी जी। जी जी जी। जी।
अभी आपको प्रैक्टिकली मतलब आवाज़ सुना के दिखाएंगे।
जी जी।
वो आवाज़ लगाने से क्या होता है कि आपको बीच में नहीं जाना पड़ता है, तो और सारे बर्ड्स एक दूसरे से अलग हो जाते हैं।
जी जी। अलग हो जाते हैं।
ज़रा बताएं वो आवाज़ निकाल के।
जी। इनको अगर उठाना है तो फार्म के अंदर आप आइए और अपने होठों से बराबर ऐसा कीजिए तो बराबर बट सारे बट आप उठ जाएंगे, एक दूसरे को छोड़ देंगे।
जी। जी। बिल्कुल सर, ये आवाज़ जो है, जो सर ने अभी ऐसे आवाज़ निकाली, इससे सारे बर्ड्स क्या होता है, एक्टिव हो जाते हैं और उठ करके दाना खाना शुरू कर देते हैं या पानी पीते हैं। मतलब जो भी बर्ड्स एकदम सुस्त बैठा रहता है वो भी उठ जाता है और उठने के बाद में अपना एक्टिविटी तुरंत शुरू कर देता है।
जी जी जी।
तो ये आवाज़ दोस्तों आप लोग भी सीख लें, क्योंकि इस आवाज़ का कोई भी Chicks हो, उस सब सारे Chicks में बहुत ही अच्छे से काम करती है ये आवाज़।
जी।
सर एक बार फिर से ज़रा आवाज़ निकाल के दिखाएं।
इस तरीके का आवाज़ है।
तो सर जैसा कि आपने अभी गर्मी का टाइम है, फिर भी इतना अच्छे से ब्रूडिंग किया हुआ है, पूरी तरीके से पैक करके सब एकदम कहीं से भी डायरेक्ट हवा आने का कोई चांस ही नहीं है।
जी जी। जी जी जी। जी। जी जी। जी जी जी। जी।
सर चारों तरफ से इसको पैक किए हैं।
तो ये
सर इस इसके बारे में ज़रा बताएं।
जी, इसको बनाने के लिए फर्स्ट नंबर तो ये रस्सी आपको लगाना है। जी।
हाँ, ये रस्सी पे पूरी तरीके से इसको ढक लें और इसके बाद बना लें, क्योंकि ये सबसे ज़रूरी है, क्योंकि डायरेक्ट हवा अगर लग गया बर्ड्स को तो फिर बर्ड्स जो है जैसा चाहिए वैसा ग्रोथ नहीं ले पाता है।
जी जी। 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 जी जी जी। ये सबसे ज़रूरी है आपको बनाना।
सबसे ज़रूरी यही है कि आपका ब्रूडिंग बहुत बेहतर होना चाहिए, डायरेक्ट हवा नहीं आना चाहिए।
जी। जी। इसके बाद में, इसके बाद में ये अगर ब्रूडर बना हुआ है तो ये गोला ज़रूर बना ले।
हम्म। जी।
ये जो चिक गार्ड लगा हुआ है,
हाँ सर, जैसे आपने कितना इसमें गोला बनाया था?
चार गोले, अगर 2000 बट हैं।
चार गोले, यानी दो हज़ार बर्ड्स के लिए आप चार गोले बनाएं, हर एक गोले में चार पाँच पाँच सौ बर्ड डालें, वो आसानी रहता है।
जी जी। जी। जी जी।
तो इस्लाम भाई, जैसा कि Chicks का आज कौन सा दिन है?
जी जी, आज Chicks का तीसरा दिन है।
तीसरा दिन है।
जी जी।
तो जब स्टार्टिंग में जब Chicks आपके फार्म पे आए तो आपने इनको सबसे पहले क्या दिया?
जी जी। सबसे पहले इनको आ, क्या नाम है, जैसे मान लिया जाए Chicks अभी रात में आया है तो जब Chicks उतरा है तो उससे पहले जो फार्म में तैयारी किया जाता है, पेपर लगाया जाता है और गोला बनाया जाता है।
जी जी। जी जी। बिल्कुल बिल्कुल।
दूसरा नंबर ये होता है कि पानी आप अच्छे से टंकी में भर लें और टंकी में भरने के बाद में आप उसमें क्या नाम है, एक आधी टेबलेट डाल दें ढाई
जी। हम्म। हाँ कौन सा? अच्छा प्यूरिफाई के लिए प्यूरिफाई के लिए इस्लाम भाई ये यूज़ करते हैं।
जी, और इसके साथ में एक आता है, क्या नाम है H D acid.
H D acid
जी, उसको डालने से थोड़ा सा आप डालेंगे तो पानी एकदम क्लीन हो जाएगा। जो पाइपलाइन में कचरा रहेगा,
क्लीन हो जाएगा। सर एक चीज़ और इस टाइम पे टेम्परेचर कितना होगा?
इस टाइम पे पचासी का टेम्परेचर है सर।
पचासी का।
जी, मिनिमम।
तो दोस्तों सबसे ज़रूरी है कि क्योंकि स्टार्टिंग का जो टेम्परेचर होता है वो बहुत ही अच्छा होना चाहिए क्योंकि टेम्परेचर अगर डाउन हो जाएगा Chicks दाना नहीं खाएगा Chicks एक जगह पे इकट्ठा होता रहेगा उससे ग्रोथ पे बहुत असर पड़ता है।
जी जी। जी जी। जी जी। जी जी जी।
हाँ सर इसके बाद में और बताएँ आप।
इसके बाद में आप जो है, क्या नाम है, दिन में आ, अगर दो हज़ार बट है।
जी। अच्छा सर जब पहले बर्ड आए तो आपने उनको क्या क्या गुड़ दिया?
जी। पहला स्टार्टिंग में। अगर दिन में पहुँचे हैं सुबह सुबह तो आप उसमें नीरी डाल सकते हैं दो हज़ार बट में दो सौ एम एल और सात से आठ गोल।
हाँ स्टार्टिंग में। जी। जी। नीरी दिखाएँ सर, नीरी दिखा दें ज़रा।
नीरी, ये फ़र्स्ट नंबर नीरी है।
ये आप देख सकते हैं दोस्तों ये नीरी है।
ये, जी, ये, जी।
नीरी सिरप जो कि ये सर किस लिए यूज़ किया जाता है?
ये आज जो कितनी प्रेशर है, उनके आंत में या कोई दिक्कत है, उनका कचरा आया हुआ है या पहले से बना हुआ है, वो कचरा अब निकल जाता है।
किडनी प्रेशर होता है क्या? बिल्कुल बिल्कुल। जी जी। जी। जी।
और दूसरा नंबर इसके साथ में ये neurobion forte।
Neurobion forte जरा दिखाएँ सर नज़दीक से।
जी, ये नज़दीक से आप देख सकते हैं, ये है neurobion forte।
जी जी।
ये आप 2000 बट में तकरीबन आठ गोली डालिए।
आठ गोली यानी आठ टैबलेट आप 2000 बर्ड्स के लिए यूज़ कर सकते हैं सुबह के पानी में।
जी हाँ जी, दिन में देना है। और जी, इसके साथ में दो किलो गुड़ कभी नहीं भूलिएगा।
हम्म जी।
ये है नीरी नीरी के साथ में neurobion forte।
जी। जी।
जी, ये दो चीज़ और दो किलो गुड़, ये तीन चीज़ साथ में रहेगा।
दो किलो गुड़। मतलब जैसे Chicks उतरे तुरंत ये सारी चीज़ें मिला के देना ही देना है।
जी, देना है। जी, दूसरा नंबर पानी डालने का तो आपको बताया कि पानी में कैसा क्लीन किया जाता है, वो दो चीज़ और ये तीन चीज़, ये पांच चीज़ एक में मिक्स होना चाहिए, अच्छे से देना है, ये है।
जी। जी। जी जी जी। जी।
और दूसरा नंबर रात के समय में आपको चलाना है तो खाली वो गोली रहेगा जो पानी में डालते हैं प्यूरीफाई वाला और वो एसिड, दो चीज़।
जी। अच्छा प्यूरिफाई वाला? जी। हाँ।
और तीसरा नंबर यह है सर जी, पानी क्लीन ही है, वो कंटिन्यू चलेगा।
मतलब वो तो वो जो प्यूरिफाई के लिए वो कंटिन्यू हर एक पानी में चलेगा।
जी, वो बंद नहीं होएगा।
जी।
दूसरा नंबर यह है कि रात के समय में तीन दिन कंपलसरी ये देना है।
जी। अच्छा ये
ये इसका नाम है लीवोफ्लॉक्स एल।
दोस्तों आप देख सकते हैं यह है लीवोफ्लॉक्स एक्स एल लीवोफ्लॉक्स एल जो कि कंपलसरी है तीन दिन।
जी। जी। देना है।
सर ये antibiotic है क्या?
ये antibiotic है। इससे क्या होता है, क्योंकि जब बच्चे इसको पीते हैं तो उनके अंदर जो जर्दी होता है वो गल जाती है, बच्चे एकदम स्वस्थ रहते हैं और अच्छे से वो दाना पानी खाएंगे और भागेंगे।
जी। हाँ। हाँ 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 हाँ। हाँ। बिल्कुल बिल्कुल।
तो ये देना बहुत ज़रूरी है।
तो जैसा कि दोस्तों आप लोग देख सकते हैं बर्ड्स पूरी तरीके से स्वस्थ हैं और सर ने जैसा कि बताया कि तीन दिन आपको कंटिन्यू रात के समय में आपको लीवोफ्लॉक्स यल जो सर चलाते हैं antibiotic के रूप में, इसको आप ज़रूर दें, क्योंकि ए, सर इसका ज़रा फार्मूला दिखा देते हैं, क्योंकि कई जगह जगहों पर ये चीज़ नहीं मिल पाता है इस फार्मूले का।
और जी। रात के समय में देना देना है ये। जी। जी जी।
तो दोस्तों आप देख सकते हैं ये पूरी तरीके ये आप देख सकते हैं, अगर ये नहीं मिल रहा है तो इसी फार्मूले का दूसरा कुछ आप यूज कर सकते हैं।
जी। हम्म। जी जी। जी, ये हो गया। और दूसरा नंबर ये है सर जी, च, आ, क्या नाम है, अगर ये सब दवा चला रहे हैं, टेम्परेचर ये जो आप देख रहे हैं, ये आपका जो ब्रूडर है, ये ब्रूडर अगर क्लियर नहीं है, कहीं से ठंडी आ रहा है या
जी। जी। हाँ हाँ। जी। जी। बिल्कुल बिल्कुल सर, बिल्कुल, मतलब डायरेक्ट हवा कहीं से भी chicks को नहीं लगना चाहिए।
नहीं मिलना चाहिए, अगर ये चीज़ नहीं बना हुआ है तो ये बट आप कैसा भी करेंगे ये नहीं सुधर पाएंगे, नहीं सक्सेस हो पाएंगे।
बिल्कुल बिल्कुल। जी। सक्सेस नहीं होगा। बहुत गर्मी है, क्योंकि गर्मी होना भी चाहिए, अभी स्टार्टिंग है। तो आप आज हम लोग ये सीखे कि बर्ड्स को कैसे एक्टिव रखें और क्या-क्या स्टार्टिंग में लग, दवा लगाएं, कितनी मात्रा में लगाएं, वो सारी बातें इस्लाम भाई ने आपको बताई। तो ऐसे ही दोस्तों अपना प्यार बनाए रखिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और कमेंट करते रहिए।